Hello Friends आपका स्वागत है आपके अपने चैनल के उपर और हम सबसे फहले चर्चा करेंगे आज आपके साथ की कल हमने क्या चर्चा आपके साथ की ती कल की चर्चा थी हमारी ल उन्ट राइस और एवरी राइस दे सेटिं ऑपोर्चुनटी ये हमने चर्चा की आज अगर हम इंट्राडे इस मुव को अगर प्ले करते रहते दिन बर तो तक्रीबन आपको तीन बुव ऐसे मिले जहां पर कि अच्छा प्रोफिट आपको होना था एक मुव ऐसा मिला जहां पर कि आपका स्टोपलोस ट्रिगर हो गया यानि कि जो इंट्रडेट टेडर्स हैं उनको आज अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में भी और वैंक निफ्टी में भी तीन बार तो आपको से लोन राइस में प्रोफिट आ रहा था एक बार आपका स्टोब्लोस टिकर होना था बजार आज सुबह खुले खुलते के साथ ही बजार उपर की तरफ गए बैस पंदरा वीक्स मिनट की बात थी बजार ने नीचे आना शिरू कर दिया और तक्रीबन एक बजे के आसपास एक मूव आया अप मूव और उसमें स्टोब्लोस ट्रिगर हो गया उसके बात आप हर र आज जो है तक्रीबन तीन बजे के आसपास एक बर उपर से फिर वीकनेस दिखाने की कोशिश की बजारने एक वहाँ पर जो एग्रेसिव ट्रेडर से हैं वो शैद जो इंट्रेडे में प्लेगरते हैं वो जानते होंगे तो वहाँ पर जो है एक ट्रेड लिया आ सकता था बड़ लास्ट की क्योंकि तीन बजे के आसपास होता है तो फोड़ासा जो है रिस्की होता है लेकिन व्हों मतलब है एक सकस्फफूल ट्रेड रहा होगा सेल ऐनगरहीं और वहाँ पर आज की जो candle वनी है फिर दुबारा से एक sequence के इंतर दूसरी red candle है ये आमंतरित कर रही है sale on rise को फिर दुबारा से और ये जो indications है जो मैं निकल आपके से बोक्स की बात की थी मैं अभी उस बोक्स के उपर ही जो है प्ले करना चाहूंगा और ये जो बोक्स है वो मैं आपको कल भी कह रहा था कि जब 17,800 के आसपस जाता है इंतिजार करेंगे अब देखेगा लोग क्रेडिट पुलिसी की बारे में 36 तरीके की बाते करेंगे अब कोई कहाईगा जी रेट फिंटरेस्ट नहीं बढ़ा तो बजार नीटरल रहेगा कुछ लोग कहेंगे जी कमजोर हो सकता है अब अगर हम पूरी घटना करम को देखे ना मैं क्रेडिट पूलिसी का आज आपके साथ एक और बड़ी अच्छी चर्चा करना चाओगा देखिए का क्रेडिट पूलिसी में असर तब होता है क्रेडिट पूलिसी का जब एक ट्रेड़ बदलने की उमीद हो यानि कि माली जेगा आपका जो रिट अफ इंटरेस्ट का जो ट्रेंड है यानि कि रैपोरेड या रिवर्सर रैपोरेड का ट्रेंड डिक्रीजिंग है और अचानक उसका रिवरसल आजाए जैसा भी हमने द मतलब आपको एक ट्रेड दे रहा होता है यानि कि एक अच्छा मूव जो है बजार में आता है उस समय पर जब पहली बार अभी एक लंबे अंतराल के पर एक साल के लगब हो गया है तब जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने का सिलसिला शीर हुआ था फॉर्स राइम जिब तो बजार ने नेगेटिवली रियाट किया था फिर देखे का ये अंदेशा था कि बढ़ता रहेगा अब कल के लिए उमीद क्या है क्रेड़ पोलसी बहां देखे का क्रेड़िट पोलसी से जो उमीद है वो दो तरीके के मतार रहे है एक वर्ग मान रहा है कि नई जी रेट आएगी वह यह आएगी कि भाई अब inflation बढ़ने रही इंडिया में और जो हमारा targeted है CPI का उस range के अंदर बजार आ रहा है December में अगर हम बात करें तो December और January की जो data है उकल मिलाकर यह indicate करने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ अब उतनी महंगा ही नहीं है तो हो सकता है कि यहां पर 0.25 जो है बेसिस एनकी 0.25 परसेंट यह 25 बेसिस पॉइंट का rate of interest का इजाफ़ा मिल सकता है आगर पहला incidence होता है यह दूसरा incidence होता है तो सर क्या gap होगा मुझे लगता है कि यह बजारों को पता है कि October, November, December और October के बाद especially November और December यह दो सीजन दो महीने ऐसे होते हैं जहां पर मैं इसको खुड़ सा अलग तरीके से बोलूँगा आलू, गाजार, पालक, मूली, गोबी सबसस्ते हो जाते हैं कहने का मतलब कि बहुत सारी ऐसी चीज़े होती है जो सीजन में आती है और उनकी पर्चुर मात्रा में उपलब दता होती है तो सबसे पहली पर तो वेजेटेबल सबसे सस्ती हो जाती है दूसरी जो सोफ्टनेस हाती है वो डालों का गएर है कि डिमांड कम हो जाती है क्योंकि उस समय पर सबसे सस्ते रेटे मिल रही होती है तो डाले भी थोड़ा से नीचे की तरफ आ जाती है लेकिन बार इस पर वीट के प्राइस उपर की तरफ रहे है तो कुल मिलाकर मिक्स मिक्स यह रहता है कि हमारे यहां पे इनफलेक्शन थोड़ी सी जो फूड इनफलेक्शन है वो स्पेशली वो कूल डाउन हो जाती है इस पीरिड के अंदर अब जहां तक बात करते हैं कि वर्किंग आवर्स भी रिडूस जाता है स्पेशली अगर नोट से डिया की बात करे कि बहुत सारे जो लोग है मतलब जहां गाड़ी चलनी चाहिए वह भी नहीं चलती है तो जो फ्यूल की के इंजमिशन है वह भी थोड़ी सी लोग साइड पर रहती है क्योंकि लोग सुब उठते ही लेट है और जल्दी से काम नुप्टाते तो जो फाल्तु गुमने वाले क्ठते ही लोग वह पी थोड़ा सा कम हो जाते हैं क्योंकि डियुरेशन ही कम ओती सरदी इतनी होती है और जो मतलब आफिस जाने वाले जिन को को लिज जाना है वह तो खात्षा है लेकिंगे जो मतलब घूमने फिरने में जो भी गरते हैं वह थोड़ी सी संख्या कम हो जाती है यह रोड़ पर आप देखते हैं कि ट्रैफिक जो की जो रनिंग है वो थोड़ी से कम हो जाती है मतलब अगर आप देखेंगे तो सुबह पांच बजे से लेके साथ बजे तक ट्रैफिक कम होता है जो कि गर्मियों में ऐसा कुछ नहीं होता तो कुल मिलाकर दिन छोट रहती है तो वह असर शायद कल भी आपको देखने के लिए मिलेगा मेरा वीव यह है कि यार यह सब चीज है डिसकांट हो चुकी है अगर 0.25 बढ़ता है तो फिर आप कहोगे जी बैंकों के लिए बहुत बढ़ी है बैंक जो है फिर रेट ऑफ इंट्रेस्ट बढ़ा की वज़े से जो असर आ रहा है और यह जो असर आएगा यह मतलब कुल मिला कर अच्छा नहीं होगा अगर इस बार भी 2.5 लेकिन कमेंटरी अगर ठीक आगी तो फिर भी जो है बजार सॉफ्ट कर लेगा आपने आपको ठीक हो के बट जहां तक हम में पैटरन देखने के लि यूज देदवा हम बजार को 41,000 के नीचे लाएंगे तो आज बजार ने हालाकि टेस्टिंग की थी 41,95 पे बजार आया था लेकिन बूल्स ने वहां से माल उठा लिया और मैं आपको पहले से बोल रहा हूं कि यह जो बजार के अंदर जो बड़े स्मार्ट अप ले रहा है यह बहुत धीरे-धीरे माल को जो है उफलोड कर रहे हैं यहां से भी आपको पता चलेगा देखिए कब मैं आपको option chain की डेटा दिखा हूं उससे पहले मैं आपको FIs की डेटा दिखाता हूं FIs ने 2559 क्रोड की सेलिंग की अब DIAs आज सोफ्ट हो गए 639 क्रोड की है तो इसका मतलब क्या है FIs की इतनी buying के बाद भी Sailing के बाद भी DIAs की 639 की buying के बाद भी बजार में तो कोई weakness आई ही नहीं येस आज अगर हम इस pattern को देखें बैंक रिफ्ट के hanging में नीचे से बजार जब उपर से Sailing आई जो हम anticipate कर रहें कि FIs की की तब भी बजार नीचे से उठाया गया उठाया किसने क्योंकि DIAs की तो buying है नहीं बड़ी तो जो हमारा HNI मनी है यानि कि high net worth investors उसने बजार को नीचे से उपर उठाया और उसने अपने जो भी तेजी की positions थी वो offload कि कि भाई ठीक है आज तो हम खीच ले आए अगर कल FIs फिर मारेगा नो तो हमें दिक्कत हो जाएगी तो उन्होंने अपनी options के जो सोदे थे वो जो है settle कि और और फिर देखिएगा options की 7 तारिक की बाई 11,000 क्र केंगे तो रोकने वाला कोई नहीं है आज एचे नहीं ने अपने तेजी के सोदे काट रही और यह जो 11,000 क्रोड की बाईंग जब भी excessive बाईंग आ रही है FIs की तरफ से अगले दिन एक बड़ा मूव आता है पीछे मंदी के थे फिर एक बार तेजी का आया अब दुबारा से हमें लग रहा है कि मंदी का रुख दुबारा से इन्होंने बना लिया है जिसकी वज़े से मैं anticipate कर रहा हूं कि देखेगा सब लोग तेजी खेल रहे है फिर दुबारा से बट मुझे ऐसा लग रहा है कि ज और चैलिंज भी आएगा जो मैं आपको बताया इंशुरेंस कंपनी के बिजनस पे इपक्ट आएगा और जो न्यू रिजीम के इंदर इंकम टेक्स रिटन्स फाइल होंगी तो बहुत सारे इंसेंटिव्स जो एटीसी में मिलते थे वो लोग लेना पसंद नहीं करें वो ल सरकार इंसुरेंस में दी जाना है क्यों में पीपेफ अकाउंड खुलाना है क्यों मैं एनसी खरीदनी है क्यों में पने बच्चों की ट्विशन फीज का इसाब रखना कुछ नहीं रखना भाई सीधा मतलब आप साथ लाग के रिटन बरो और काम खत्म करो सरकार यहीं चार रेजल्ट सारे उनको देखके तो बिल्कुल भी नहीं है अब यहां पर निफ्टी आज ठीक था अज मेटल पैक कमजोर होगे देखिए केंडल फिर नेगेटिव बता रही है बड़ स्मार्ट प्लेयर है यह नीचे माल नहीं बेचना चाहते कि तब बचार को उपर लाओ फ कि कोशिश की है बट मैंने का तब मेरे को दनीपोर्ट ठीक है ट्रेड के लिए लिया है प्रोफिट बुक कर लो हाले कि आज अच्छा रुन अप था लेकिन उसके बद सारा सेलों राइज हो गया हमाँ पर भी टीसेस 3472 एक अच्छी एपिकप के बाद जो है आज अच्छा कंट्रिविशन देता हूँ नजर आया आई टीसी टाटा स्टील एच्छी एल इंफोसेज इंडाल को सब कमजोर थे और मेटल पैकाज पूरा कमजोर था टाटा स्टील के जो रिजल्ट है वह भी बजार को पसंद नहीं आया एडवांस डेक्लाइन देशो इन सब के कि मैंने कल शायद वो डिसकस नहीं करी आपके ज़र और अक्टर रेडिज दानी पोर्ट को टक वहंदरा इंडेसिन बैंक जो है यह तेजी में थे इंडेसिन बैंक की कल मैं बोल रहा था कि प्रमोटर्स का जो इंट्रस्ट है वो अपनी इंडेसिन बैंक बढ़ाने का जो ह है इंदुजाज जो है प्लान कर रहे है तो वह एक जो है रिलीफ है और एक प्राइस को गिरने से रोकने में काफी जो है इंपोर्टेंड जो है भूमी का जो है निभा रहा है इंडेसिन में के में 20 औरेंड और इंडाल को है दोनों मैटल में से कमजोर थे itc आजल के बार two point five percent की जो है कम जो री थी ही रो मोटो कोप सन फार्मा मौतिश जी कि इंदुस्तान यूनिलिवर लिम्टेट टाटा मोटर तो रैच्सेल टेक यह सब कम जोरी के साथ काम करेगा ही ही रो मोटो कोप के जो है जो एकस्पक्टेशन थी उसके इसाब से ही नंबर्स आई हैं एक कंप्री नाज डिक्लेर किया है निफ्टी बैंक 41-490 एक बार तो देखिए का ऐसा लगा था कि बाज आज एक तालिस जार भी बजार तोड़ देगा जिस तरीके से फोल हुआ था लेकिन वहां पर जब राइस में अगर आपने बजार बेचा तो मैंने का कि दीन बार मोका दि है और निफ्टी बैंक भी जो है एक न्यूटरली क्लोजिंग है लेकिन जो पैटरन है नीचे से जाके उपर आया उपर से नीचे आया और एक राइस के बार तो देखी काफी अंदेशा जिब है रहता है और ऐसे में बजार कम जोर होने की जो है संभावना रहती है और डिस 55-45-55 लोंग है 55-45 मंदी है 45 लोंग है तो ऐसा कुछ नहीं है मेरा भी न्यूट्रल ट्रेड है और जिस तरीके से बजार रियक्ट करता है उसके हिसाफ से प्राइस एक्शन देखके काम कर लेते हैं तो रीजन ही है कि मैं भी ना अग्रेसिवली बुलू ना वियर हूं और इस समय पर मुझे लगता है कि जो से लंड़ राइस है वह भजार फिर प्राइस एक्शन दिखाता तो उसके इसाफ से काम कर ले तो वह ज्यादा समिजधरी है और अभी जिस तरीके से हमें लग रहा है बजारा के इनदर बड़े स्मार्ट ब्लेर जिस तरीके से प्ले कर र बजाय के पहले तेजी बना के उसके स्केर आफ करना और अगर माली जी का एक पटिकुलर इंपोर्टेंट जो लेवल सा उनके उपर बजार शलना शुरू करता तो यह तेजी बना लो बट अभी संकेत है नहीं वैसे कोटक महिंदरा में मैंने देखिए को पिछले एक महिने से यह कह रहा है तो बहुत अगर नहीं टूटेगा बेशक से बैंक रिप्टी की दिज़्जी आउड़ागी लेकिन कोटक महिंदरा वैंक ने आपने आको समझाल लिए क्योंग यह पार ही तूट चुका था अभी चेत्रपॉंट का कंट्रिबूशन दिया एस बेने भी कंट्रिबूशन दिया है एस डिफसी ने भी दिया तो आज जो है को यह न्यूट्रिल ट्रेड थे और एक समय तो देखिए का है एच्छा कम्जोर लग रहा था लेकिन इसने अच्छी जो है स्टैंक दिखाई उदर स चेंग था और वह पता था बूल्स को कि आज इसको कीचना है और वोल्यूम भी आज बढ़ गए थे सुबह पांच मिलियन वोल्यूम से हो गये थे तो कोटक में देर सुरी पांच मिलियन कहा रहा जो है पांच लाख का वोल्यूम हो गय था सुबह सुबह और 3.64 एन्दी की जो है आज वोल्यूम्स काफी अच्छा था कोटक मेंदर बैंक में तो नॉर्मल वोल्यूम्स से थोड़ा से जादा था तो सुबह मतलब पांच लाग का जो शेस थे वो सुबह 15-20 मिनिट में जो है खरीदी ले गए तो यह लग रहा था कि भई आज कोटक मेंदर बैंक बैंक ऑर आइसए ऐसे बैंक और एकसे साइडवेस थे अब जो है कल भुमी का निभानी है वे फ्यूटे मट्जम बैंक है वह उसी तरफ जो है रहा कर लेंगे जितर बड़े बैंक जाने की कोशिश करेंगे और फेडरल बैंक को अगर हम ध्यान से देखे तो फेडरल बैंक में ज से डिसकस कर चुका हूं और कुल मिला के इंडेक्स की जो उप्षिंस की वाई और वाइज ने स्टोक उप्षिंस बीची है आज और वैसे भी स्टोक फिचर बेचें तो स्टोक फिचर से जादा इंडिकेशन मिलता नहीं है पूट कोल रिशो में पूट राइटर पॉइंट 655 पूट राइटिंग हट गई आज और बैंक निफ्टी फिर पूट राइटिंग है और डाउ जोंस इंडस्टी लेए पॉइंट 4 परसंट इकम जोरी ब्रैंड पूट देखी गा असी डॉलर के बाद अब आज फिर 82 डॉल की कोल रेटिंग भी है तो बैंक निफ्टी में एक अच्छी जवस्त कोल रेटिंग हो रखी है 17800, 17918 तो यह 17800 से 17800 का लेवल है इसको जो है मंदी करने वाले बड़े मजबुती के साथ यहां पर खड़े हुए हैं वहीं पर तेजी करने वाले या बजार को रोकने वाले का जो पहला स्पोटर को 17700 की तरफ है जहां पर उनने जार कॉंटक्टेड हुए लेकिन 17600 से अज अन्वंडिंग होगी तो इन्होंने शिफ्टिंग यहां पर कर ली 17600 से थोड़ा सो कॉंफिडेंस दिखाते हुए 17700 पर आ गए और 17500 की ओप्शन में भी पूट राइटिं यहां पर लग रहा है अगर निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक में आज दिखी का पूट राइटर भी अग्रेसिव थे और 4500 पर 13000 कोंटक्ट आज अड़ कर लिए जबकि 4500 की कोल के अंदर एडिंग नहीं हुई हाले कि जो ओपन इंट्रेस्ट है वो कोल सा इसलिए मुझे लगता है कि जो आपको महसूस हो रहा है महसूस ही ही हो रहा है कि निफ्टी बैंक तो भी डारेक्शन नहीं वदा रहा है अप्शन चेयन में लेकिन रोकनी की तरफ इशारा कर रहा है कि बजार कम उपर नहीं जाने दूंगा और कल credit policy बेर रहेगे सब की नजर credit policy में क्या मैं सोचता हूँ आप क्या समझते हैं आप क्या सोचते हैं क्या मुझे समझाना चाते हैं अपने comment से वो सब सिलसिला जो है हमारा जारी रहेगा और कल फिर एक नई चर्चा के साथ आपके साथ बने रहेंगे वीडियो को देखते रहें वीडियो अगर पसंद आये तो इसको like भी करते रहें और आज की चर्चा में मुझे लगता बस इतना ही और आज की चर्चा यहीं पर स्वाप करते हैं देखते हैं झाल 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 झाल